आज कल की भाग दोड़ भरी जिंदगी में लोग काम में इतने हो जाते हैं कि दिन हो या रात उन्हें होश ही नहीं रहता यह आपके बॉस के लिए भले ही अच्छा हो लेकिन आपकी हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है वैसे भी आज की जनरेशन को देर रात तक काम करते करते काम की आदत भले ना हो पर कॉफी की आदत जरूर पर जाती है ऐसे में आपको क्या लगता है कि लेट नाइट कॉफी आपकी नीद में दिक्कत पैदा कर सकती है चलिए आप कॉमेंट में जवाब बताईए तब तक मैं आपको बताती हूँ कि क्या देर रात को कॉफी पीना सेहत के लिए अच्छा है या नहीं लेकिन जानने से पहले आप हमारे यूट्यूब चानल ओनली माई हेल्थ को सब्सक्राइब जरूर कर दीजे और हमारे वाट्साप चानल को भी फॉलो करें लिंक कैप्शिन में दी गई है या फिर आप स्क्रीन पर दिख रहे बारकोट को स्कैन करें और पाएं हेल्थ और स्वास्त से जुड़ी विश्वस नियजानकारिया स्टार्टिंग में तो आपको काम के साथ कॉफी पीना बहुत अच्छा लगेगा क्यूंकि ज्यादतर ओफिसेज में कॉफी फ्री जो मिलती है लेकिन धीरे धीरे ये आपकी एक गंदी आदत बन जाती है और एक बहुत बड़ी परेशानी का कारण बन सकती है सोने और जागने के समय की स्वाभाविक प्रक्रिया को स्करियन रिदम कहा जाता है जो लगभग हर 24 घंटे में दोहराती है रात को कॉफी पीने से लाइफस्टाइल का रूटीन बदल सकता है दरसल कॉफी में काफेन और स्टिमलन मौजूद होते हैं जो आपके शरीर के बायोलोजिकल क्लॉक को खराब कर सकते हैं इससे शरीर में कई तरह की हेल्थ प्रॉब्लम्स होने लगती है लेट नाइट कॉफी पीने से नीन आने में दिक्कत हो सकती है चलो मान लो अगर आपको नीन आभी जाए तो आपकी नीन की क्वालिटी बहुत खराब हो जाती है क्योंकि कॉफी में मौजूद कैफेन नीन को अफेक्ट करता है कॉफी कैफेन एक डूरेटिक है जिसका मतलब है कि ये पेशाप की मात्रा बढ़ा सकता है और तरलता की कमी कर सकता है रात को कॉफी पीने से व्यक्ति को बार बार पेशाप जाने की इच्छा हो सकती है इसे वेक्ते के नीन में बाधा उत्पन होती है और ये नीन की quality को खराब करता है कौफी इन्जान के central nervous system को affect कर सकती है जैसा कि अभी बताया कि रात को इसके consumption से नीन में दिक्कत आ सकती है और अगर बात करे physical और mental level की तो stress anxiety भी बढ़ती है जिससे नीन में दिक्कत पैदा होती है Melatonin को नीन का hormone कहा जाता है ये नीन आने के साथ ही सोने और जागने के cycle को भी कंट्रोल करता है रात को कॉफी पीने से Melatonin release होने में देरी हो सकती है जिससे नीन की cycle बाधित होती है वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share and comment जरूर करें साथ ही अगर चानल पे नए हो तो subscribe जरूर करना और ये घंटी दबाना बिलकुल मत भूलना और है हम WhatsApp पर भी है, link caption में है कर दो कर दो कर दो कर दो